So hey guys welcome back to your channel. So guys एक और बेहतरीन stock analysis की वीडियो आज मैं लेके आ चुका हूं। सो गाइस आज हम बात करेंगे Aavas Financiers लिमिटेड के बारे में। कंपनी करती क्या, इनकॉर्पोरेट कब हुई थी, पूरी चीज जानेंगे, टेक्निकल्स भी, फंडामेंटल दोनों चीजें एनालाइज करेंगे और कितना बेहतरीन ब्रेकआउट आया है वन वीक टाइम फ्रेम में आवास में, जो हमारा आवास stock है, इतना बेहतरीन ब्रेकआउट आपको देखने को मिला and this will be the time to go long. अगर कोई भी मेरे जो व्यूअर्स वीडियो देख रहे हैं, अगर ऑलरेडी होल्ड कर रहे हैं, so it will be a great time to average your position और पैसा डाल सकते हो। मैं नहीं बोल रहा, I am not a SEBI registered advisor, technical बोल रहा है। So guys without wasting any time सीधे चलते हैं चार्ट के ऊपर, जरा एनालाइज करते हैं चार्ट को टेक्निकली फंडामेंटली दोनों तरीके से। सो गाइस जैसे कि देख पा रहे हो अभी मार्केट्स आर लाइव, जैसे कि आप देख पा रहे हो तो आपको प्राइस मूव होता हुआ दिखेगा। 200 ईएमए मैंने आप लोगों के लिए लगा दिया है वन वीक टाइम फ्रेम पे। और गाइस थोड़ा सा चार्ट को मैं बड़ा कर देता हूँ, इसको हटा देता हूँ ताकि हमें और अच्छी तरीके से चार्ट दिख पाए, ठीक है। सो गाइस अभी मार्केट्स आर लाइव जैसे कि बता रहा हूँ, तो आपको प्राइस लाइव मूव होते हुए दिखेगा। सो, अभी कुछ बेसिक चीजों के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं कि किस तरीके का ब्रेकआउट है, क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स रहने वाले हैं बेहतरीन stock में हमारे। सो गाइस अभी का जो ट्रेडिंग प्राइस चल रहा है वो अप्रॉक्सीमेटली 1615 के आसपास का चल रहा है। ये आपका ट्रेडिंग प्राइस चल रहा है आवास का ट्रेडिंग प्राइस चल रहा है ये। और guys one week time frame पे आप कैंडल देख पा रहे हो, कैंडल की वॉल्यूम देख पा रहे हो, अप्रॉक्सीमेटली 1300 से 1300 के लेवल्स पे ट्रेड हुआ करता था एक डेढ़ हफ्ते पहले। अब ये कहां पे खड़ा है 1615। अभी बात करते करते 1617, तो बहुत ही बेहतरीन ब्रेकआउट हमें देखने को मिला है। अब इसकी रैली सस्टेन होती है नहीं होती वो तो बात की बात है, बट अगर किसी ने stock को एग्रीगेट करना है, these are very good levels to aggregate the stock, क्योंकि अभी जब आप stock को उठाओगे ना तो एकदम बॉटम पे उठाओगे और बहुत ही बेहतरीन आपको एवरेजिंग मिलेगी। सो गाइस देखो सर, गाइस 1623 पे आ चुका है। जैसे जैसे मैं बात कर रहा हूं आपसे, इसमें एक बाइंग मोमेंटम अच्छा अपसाइड की तरफ आ रहा है। जब मैंने वीडियो आप लोगों के लिए बनानी स्टार्ट करी थी 1610 के आसपास खुला था ये, और अभी 162225 के आसपास जा चुका है। ऑलरेडी इसने अपना हाई आज के दिन 163040 का लगा चुका है। गाइज पहली बात तो ये कि कुछ इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस के बारे में बात कर लेते हैं। गाइज अगर मैं आर वन की बात करूं, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहने वाली है आवास stock के लिए हमारे, वो रहेगी आपका पहला 1800 का लेवल, 1800 का राउंड लेवल रहने वाला है। Are to guys जो आप लोगों के लिए रहेगा, are to सीधा आपका अप्रॉक्सीमेटली 2000 का लेवल रहेगा क्योंकि हमारा राउंड लेवल है। और गाइज जो आपका आर थ्री रहने वाला है, जो आपका थर्ड रेजिस्टेंस रहने वाली है आवास, हमारा Aavas Financiers का जो stock है उसी के अंदर, वो रहेगा 2400 का लेवल सीधा। और गाइज अगर मैं एटीएच की बात करूं, सो एटीएच जो ऑल टाइम हाई है इसका वो 3000 से बहुत ऊपर है, अप्रॉक्सीमेटली 3200 के आसपास ही इसका ऑल टाइम हाई है, उससे भी ज्यादा हो सकता है। गाइज अभी देखो 1631 दोबारा stock आ चुका है, बहुत ही अच्छा बाइंग मोमेंटम चल रहा है, इन्वेस्ट करना है तो कर सकते हो, पैसे बनाने हैं तो बना सकते हो। अभी भी 200 ईएमए के नीचे ट्रेड कर रहा है, आपकी 200 ईएमए की लाइन है। अगर बात करूं 200 ईएमए कहां पे इसका अप्रॉक्सीमेटली अभी करंटली वन वीक टाइम फ्रेम पे 200 ईएमए इसका 1700 के लेवल्स पे, अप्रॉक्सीमेटली 1700 के लेवल्स पे आपको 200 ईएमए देखने को मिल रहा है।
अगर मैं aavas financiers लिमिटेड के बारे में बात कर लेता हूँ। सो गाइस आई होप आपको बेहतरीन रेजिस्टेंस के लेवल हमारे क्या रहने वाले हैं वो क्लियर हो गया होगा। अब गाइस जरा रिमूव करके ना आप लोगों को सपोर्ट बता देता हूँ। सो गाइस जो पहला और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट जो आपका एस वन रहने वाला है वो रहेगा आपका पंद्रह सौ का लेवल, ठीक है। सो गाइस जो पहला सपोर्ट रहने वाला है बहुत ही इंपॉर्टेंट, जहां पे मतलब बहुत ज्यादा बायर्स एक्टिवेट हो सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट डिमांड जोन रहने वाला है, वो रहेगा पंद्रह सौ का लेवल। गाइस अगर मैं एस टू की बात करूं, एस टू का आपका सीधा तेरह सौ का लेवल रहेगा अप्रॉक्सीमेटली। और गाइस अगर मैं एस थ्री के लेवल की बात करूं, जो आपका थर्ड और बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहने वाला है वो आपका अप्रॉक्सीमेटली ग्यारह सौ का लेवल रहेगा। सो गाइस आई होप आपको नीचे की साइड और ऊपर की साइड जो भी मैंने सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करी, जो भी मैंने सप्लाई और डिमांड जोन की बात करी, वो आपको चीजें क्लियर हो गई होंगी। अब गाइस आपको थोड़ा लोअर टाइम फ्रेम पे लेके चलता हूं। अब आप लोगों को जरा वन डे के टाइम फ्रेम पे लेके चलता हूं। वन डे के टाइम फ्रेम पे बात करें, जैसे जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूं stock उड़े जा रहा है। जब मैंने आप लोगों के लिए वीडियो बनानी शुरू करी थी, आपका जो stock था वो अप्रॉक्सीमेटली सोलह सौ दस के आसपास था, सोलह सौ पाँच के आसपास। अभी वन सिक्स थ्री सिक्स का चल रहा है। गाइस देखो मैं क्यों बोल रहा हूँ stock में ब्रेकआउट आया, वॉल्यूम्स देखो गाइस, सी द वॉल्यूम्स जो आपको ग्रीन कैंडल वन डे पे देखने को मिल रही है, एक्सट्रीमली शार्प वॉल्यूम्स। जो इसका ना एक प्रीवियस, अगर मैं बताऊं वन डे के टाइम फ्रेम पे, एक प्रीवियस इसकी ये रेजिस्टेंस थी जो कि आपका अप्रॉक्सीमेटली सोलह सौ से लेके सोलह सौ पचास का लेवल था, ठीक है, अप्रॉक्सीमेटली सोलह सौ पचास के बाद इसने इतना बेहतरीन तरीके से सस्टेन कर रहा है सोलह सौ के लेवल के ऊपर, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस थी इसकी। और अभी भी सो गाइस वीडियो स्टार्ट करी थी वन सिक्स फोर थ्री ऑलरेडी आ चुका है। अगर आपने पैसे नहीं डाले stock में एग्रीगेट करने का सोचो, so these are very good investing levels. मैं आपको बार बार ये बोलता हूं, व्हेन वी आर इन्वेस्टिंग, जब हम लोग इन्वेस्ट कर रहे होते हैं stock में, ठीक है, जब भी हम इन्वेस्ट कर रहे होते हैं stock में, तो बेस्ट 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 स्ट्रैटेजी आपकी यही रहती है कि आपको क्या करना होता है, आपको बाय ऑन राइज करना है stock में। आपको अधिकतर यूट्यूब पे दिख जाएगी, वो लोग पता है क्या बोलते हैं, भाई गिरते हुए share में पैसा बनाओ, कि आपका जो stock है अगर आपको खरीदने की सोच रहे हो, अगर वो गिरे तब उसको खरीदो, ऐसा नहीं होता गाइस। सो गाइस देखो वन सिक्स फाइव फाइव, सोलह सौ पचपन का आ चुका है। सो गाइस इसलिए मैं बोलता हूँ, जो भी मैं आप लोगों के लिए स्टॉक्स की वीडियो लेके आता हूँ, मैं उन लेवल्स पे लेके आता हूँ कि बहुत ही बेहतरीन इन्वेस्टिंग लेवल्स पे होती हैं आपकी। गाइस जो भी मैं स्टॉक्स की वीडियो डाल रहा हूँ उनको मिस मत करो यार, फ्री का पैसा है। अगर इक्विटी में आप लोग पार्क करना चाहते हो अपना पैसा, जो मैं आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन ब्लू चिप कंपनीज की मैं वीडियो बनाता हूँ, उसको जरूर देखना, बार बार देखना। और गाइज अगर पैसा डालना चाहते हो तो गाइज पैसा अगर जाएगा आपका जाएगा, पैसा बनेगा भी तो आपका बनेगा। मैं बस आप लोगों के लिए Stock Market कोच, आपको ये सक्षम सर है, बस आप लोगों के लिए वीडियो बना सकते हैं। बाकी जो मेन काम है, जो लर्निंग अर्निंग आपको करनी है, वो आप लोगों को ही करनी है। सो गाइज जैसे कि मैं बता रहा था, वापस चलते हैं, बाय ऑन राइस का सिनेरियो रखते हैं हम। ये नहीं करते कि जब नीचे एक हमें सेल ऑफ देखने को मिले तब हम खरीदें। हमें हमेशा उड़ते हुए share में पैसा लगाना है, कभी भी गिरते हुए share में पैसा नहीं लगाना। जब भी ये स्ट्रैटेजी फॉलो कर लोगे ना, इक्विटी में पैसा बनाओगे ही बनाओगे। सो मेरे को छह महीने एक इक्विटी होल्ड करनी पड़ी, एक share होल्ड करने के बाद तब कहीं वो जाके मेरे बाइंग लेवल्स पे आया था। भैया गलती आपकी है, अगर आप गिरते हुए share में पैसा डालोगे, अगर आपने इस पर डाला तो अगर वो और टूट गया नीचे की तरफ तो उसमें आपकी गलती है ना, उसको ऊपर आते आते पता नहीं कितना टाइम लग जाएगा। इसलिए मैं बार बार बोलता हूँ always invest in a stock that is in a bull run, या फिर बाय ऑन राइस का सिनेरियो रखना है हमें। एवरेजिंग थोड़ी खराब होगी बट पैसा बहुत ही बेहतरीन बनता है स्ट्रैटेजी से। I know बहुत ही ज्यादा हटके है, बट मैं आपको एक चीज और बोली थी, कि जब हम इन्वेस्टिंग की बात करते हैं, आप ईटीएफ म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हो। जब मार्केट में आपको गिरावट देखने को मिले, निफ्टी बैंक निफ्टी में गिरावट देखने को मिले, तब आप इन्वेस्ट कर सकते हो। बट गाइस स्टॉक्स में कहानी बिल्कुल उल्टी है अकॉर्डिंग टू मी, जितना मेरा आठ, सात आठ साल का एक्सपीरियंस है शेयर बाजार का। So guys 1659, 1660। सो गाइस जब मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ, बहुत ही बेहतरीन ब्रेकआउट आवास फाइनेंशियल्स में आ चुका है। और अपने सक्षम सर को कॉमेंट सेक्शन में जरूर प्यार दिखाना और बताना कि क्या आप लोगों ने stock को एग्रीगेट करना है या क्या आप लोग मेरी वीडियो देख के इसको खरीदने वाले हो, नहीं खरीदने वाले। सो गाइस सारी चीजों पर कॉमेंट सेक्शन में जरूर बात करेंगे। एक एक आप लोगों के प्यारे कमेंट्स का मैं खुद पर्सनली रिप्लाई करता हूं। सो गाइस अब जरा एक काम करते हैं, जरा आई होप आपको ये वाले लेवल्स क्लियर हो गए होंगे। अब वन डे के टाइम फ्रेम पे ना ये देखो आप 1664, 1665 उड़े जा रहा है stock, उड़े जा रहा है। जो आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ, बहुत ही बेहतरीन, मतलब बहुत ही बेहतरीन बाइंग वॉल्यूम, बहुत ही अच्छा मोमेंटम stock में आने वाला है। सो गाइस अभी ये क्या है, अभी ये हायर हाई हायर लो बना रहा है, जो उसका लोअर हाई लोअर लो का स्ट्रक्चर था वो ब्रेक हो गया है। अब ये स्ट्रक्चर अब अगेन ब्रेक कब होगा मैं बताता हूं आपको। जब आपको 1800 के लेवल के ऊपर पहली क्लोजिंग मिलेगी, ये स्ट्रक्चर तब ब्रेक होगा। अब क्योंकि आपको ऑलरेडी 1600 के लेवल के ऊपर एक पॉजिटिव क्लोजिंग मिल चुकी है, तो इसका जो लोअर हाई लोअर लो का स्ट्रक्चर था वो ब्रेक हो गया है। अब जब ये अपने higher high higher low create कर रहा है, तो जब अब ये नेक्स्ट हायर हाई क्रिएट करेगा, उस पर इसको बहुत ही अच्छा मोमेंटम चाहिए रहेगा 2000 के लेवल के ऊपर। 1600 के ऊपर सस्टेन करके 1800 के ऊपर सस्टेन करना है, फिर 2000 के ऊपर सस्टेन करना है और कर जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है गाइस। उड़ते हुए share में पैसा डालोगे पैसा बनेगा ही बनेगा। अब ये देखो गाइस 1678, 1679 उड़े जा रहा है, उड़े जा रहा है। सो गाइस इस stock पर नजर जरूर रखना, अगर पैसे डालने हैं तो डाल सकते हो, मैं नहीं बोल रहा हूँ, चार्ट्स बोल रहे हैं। सो गाइस आई होप आपको आवास फाइनेंशियल के technicalanalysis समझ आ गया होगा, पसंद आया होगा, ठीक है। अब गाइस और ऐसे ही बेहतरीन उड़ते हुए share आप लोगों के लिए मैं लेके आता रहूंगा। अब गाइस जरा फटाफट जरा बैलेंस शीट एनालाइज कर लेते हैं, ठीक है। सो गाइस जैसे कि आपको पता है, कंपनी के ऊपर देख लेते हैं। Company was incorporated in 2011. Aavas Financiers Limited provides housing loan and advances. So guys अब जरा मार्केट कैप के ऊपर बात कर लेते हैं। सो गाइस जो मार्केट कैप रहने वाली है आपकी वो 12,804 करोड़ की रहने वाली है। और गाइस अगर मैं stock के पी रेशियो की बात करूं, प्राइस टू अर्निंग्स रेशियो की बात करूं, वो आपका अप्रॉक्सीमेटली 27 का रहेगा। अगर मैं आरओसीई की बात करूं, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, वो आपका 9.51% का रहेगा। करंट प्राइस 1618 का चल रहा है। अगर मैं इसको भी रिफ्रेश कर दूंगा ना, अब देखो गाइस 1672 अभी भी उड़े जा रहा है share हमारा, ठीक है। जब से अब already the stock is approximately up 5%। जब मैं आप लोगों ने वीडियो बनानी स्टार्ट करी थी ये 5% अप नहीं था। सो गाइस ठीक है, अब इसको काम करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, अब देखते हैं क्या प्राइस आ रहा है हमारा। अब इसमें 1636 आ रहा है, थोड़ा टाइम लगता है अपडेट होने में, बट हो जाएगा update. So guys book value जो stock की है वो ट्रिपल फोर की है। और guys R O E return on equity आपका जो है वो 14.1% का है। गाइस अब थोड़ा नीचे चलते हैं, अब जरा प्रोज की बात कर लूं। So company has delivered good profit growth of 35.8% CAGR, compounded annual growth rate over the last 5 years. Company's median sales growth is approximately 43.8% over the last 10 years. Guys अगर मैं कॉन्स की बात करूं, so stock is trading at 3.6 times its book value. Guys in cons को छोड़ दो, उड़ता हुआ share है, उड़ते हुए share में पैसा डालना है, ठीक है, इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है। ये जो अप्रॉक्सीमेटली, अ, 1310, 1315 के लेवल्स पे था, कुछ ही दिन में, मैं बताऊँ कितने दिन में, एक दो तीन चार पाँच छः, छः दिन में 1700 के लेवल पे पहुंच जाएगा। ऑलरेडी हो सकता है आज भी 1700 के लेवल पे क्लोजिंग हो जाए। अभी जो प्राइस चल रहा है वो 1660 का चल रहा है। मतलब आपको अप्रोक्सीमेटली बताऊं तो 340 पॉइंट, 320 पॉइंट ऑलरेडी शेयर अपने अपने लोअर लेवल से। सो गाइस अब जरा दोबारा फंडामेंटल्स पे चलते हैं। अब गाइस पीयर कंपैरिजन में आप देख पा रहे हो आपकी हुडको आती है, आपकी एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस आती है, आपकी पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस आती है, आपकी एप्टस वैल्यू आती है, और गाइस नीचे India bull housing finance. तो गाइस ये decreasing order of market capitalisation है। आपकी जो लीडर है वो आपकी हुडको है, अगर मैं इस सेक्टर की बात करूं। गाइस अब फटाफट से ना जरा क्वार्टरली रिजल्ट्स एनालाइज कर लेते हैं कंपनी के। अब गाइस जो आप रेवेन्यू देख पा रहे हो तो रेवेन्यू अभी तक का मैक्सिमम जो क्लॉक हुआ था वो दिसंबर 2023 में क्लॉक हुआ था। अब दिसंबर 2023 में मैं एक चीज़ देख पा रहा कि फाइनेंसिंग प्रॉफिट भी मैक्सिमम क्लॉक नहीं हुआ था उस टाइम। जो आपका अभी तक का मैक्सिमम फाइनेंसिंग प्रॉफिट क्लॉक हुआ है वो आपका 167 करोड़ का था, जो कि आपका था मार्च 2023 में। तो गाइस प्रॉफिट बिफोर टैक्स, टैक्स आप देख पा रहे हो। गाइस अगर मैं फाइनेंसिंग प्रॉफिट की बात करूँ पहले तो जून 2023 में 148 करोड़ का था, सितंबर 2023 में 163 करोड़ का था और दिसंबर 2023 में 157 करोड़ का था। गाइस प्रॉफिट बिफोर टैक्स की अगर बात करूं सो आप देख पा रहे हो जो आपका दिसंबर 2022 का प्रॉफिट बिफोर टैक्स था वो 138 करोड़ था। फिर मार्च 2023 में यही डेटा 138 करोड़ से 159 करोड़ हो गया। उसके बाद जून 2023 में 141 करोड़ हो गया और सितंबर 2023 में 157 करोड़ का आपका डेटा हो चुका था। दिसंबर 2023 में 150 करोड़ का आपका डेटा था। गाइस अगर मैं नेट प्रॉफिट की बात करूं सो नेट प्रॉफिट अभी तक का जो मैक्सिमम क्लॉक हुआ था वो सितंबर 2023 में हुआ था, विच इज अप्रॉक्सीमेटली 122। बट अभी मैं देख पा रहा हूँ 127 करोड़ का भी इसका प्रॉफिट ऑलरेडी जनरेट हुआ हुआ है, वो हुआ था मार्च 2023 के हमारे क्वार्टर में। सो गाइस आई होप आपको profit before tax, financing profit और रेवेन्यू की फिगर्स क्लियर हो गई होंगी। गाइस अब जरा फटाफट से बढ़िया तरीके से थोड़ा इसको नीचे चलते हैं, रिजर्व्स और बोरिंग्स देख लेते हैं कंपनी की। सो गाइस आपको पता है फाइनेंसिंग इंडस्ट्री में कंपनी, ठीक है, तो क्या काम है, एक जगह से पैसा लेके दूसरी जगह देना। गाइस अगर मैं रिजर्व्स की बात करूं, पहले मार्च 2021 से स्टार्ट करते हैं। मार्च 2021 में जो रेवेन्यू था कंपनी का वो 2323 करोड़ का था, उसके अगेंस्ट जो बोरोइंग्स थी वो 6378 करोड़ की थी। जो इसका रेवेन्यू है ना वो इतना बड़ा नहीं, बट जो इसका अप्रॉक्सीमेटली बोरोइंग्स थी वो डबल हो गई, तो हो सकता है कंपनी एक्सपैंड करने की सोच रही हो तभी बोरोइंग्स डबल हुई है कंपनी की। मार्च 2023 में 3191 करोड़ और सितंबर 2023 में 3434 अप्रॉक्सीमेटली, मतलब 3500 करोड़ के आसपास आपके रिजर्व्स हुआ करते थे। गाइस अगर मैं कुछ इंपॉर्टेंट शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात कर लूँ, सो एक चीज़ देख पा रहा हूँ कि जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है वो काफ़ी मतलब 2-3 साल से कांस्टेंट है, थर्टी, थर्टी नाइन परसेंट के आसपास है। और गाइस अगर मैं एफ आई एस के स्टेक की बात करूँ, सो एफ आई एस ने अपना स्टेक अभी कम किया था रिसेंटली और अपना जो पब्लिक का शेयर होल्डिंग है वो बढ़ी है। अगर मैं बात करूँ कब से कब तक बढ़ी है, सो सितंबर 2023 में हम देख, देख सकते हैं एफ आई एस ने 35.49% से कम करा था स्टेक सितंबर से दिसंबर जाने में। दिसंबर में उनका स्टेक था 32.32। और अगर मैं गाइस मैं डी आई एस की बात करूँ तो डी आई ने हल्का सा अपना स्टेक, स्टेक इसमें इंक्रीज किया था 14.13% से 15.29%। सो गाइस नीचे देखें सो पब्लिक के शेयर होल्डिंग में क्या डिफरेंस आया है? सितंबर 2023 में 11.24 परसेंटेज थी और दिसंबर 2023 में 13.29 परसेंटेज, मतलब गाइस पब्लिक की शेयर होल्डिंग बढ़ाई गई है। अब हमें ये देखना है कि जो मार्च 2024 का डेटा आएगा उसमें I am pretty sure, I am damn sure, मतलब जिस, जिस हिसाब से stock में रैली आ रही है, जिस हिसाब से इसमें यू नो एक इंक्रीज बहुत ही तगड़े तरीके से इसको अप्रिशिएट किया जा रहा है, पब्लिक की शेयर होल्डिंग हो सकता है कम करी गई हो। सो गाइस इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है। मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना कि क्या आपको ऐसे ही बेहतरीन स्टॉक्स पे जो उड़े जा रहे हैं डेली पाँच पाँच परसेंट, दस दस परसेंट, पंद्रह पंद्रह परसेंट के अपने सर्किट लगा रहे हैं, ऊपर की तरफ जा रहे हैं, क्या आपको ऐसे ही स्टॉक्स पे एनालिसिस चाहिए, क्या आपको ऐसे ही स्टॉक्स पे यू नो कि सर क्या अभी हमने होल्ड कर रखा है तो क्या इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस है, मेरे को कमेंट सेक्शन में गाइस ये जरूर बताना। ऐसे ही बेहतरीन स्टॉक्स aavas financiers limited की तरह मैं आप लोगों के लिए लेके आता रहूंगा। सो गाइस अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ गाइस इस वीडियो को जरूर शेयर करना, उनको भी बताना जो इन्वेस्टिंग करते हैं कि कितना ही बेहतरीन stock हमारा aavas financiers है और कितने ही बेहतरीन रिटर्न्स इसने मात्र सात आठ दिनों में अपने इन्वेस्टर्स, अपने शेयर होल्डर्स को, इन रिटेलर्स को, जिन लोगों ने भी इसमें पैसा डाला था स्विंग ट्रेडिंग के लिए, इक्विटी ट्रेडिंग के लिए बना के दिए हैं, जो मैं आपको बताया कि तेरह सौ दस रुपये, तेरह सौ बीस रुपये के आसपास से तीन सौ चालीस, तीन सौ तीस रुपये इसने बना के दिए अपने इन्वेस्टर को, जो कि गाइस अप्रॉक्सीमेटली अगर मैं बात करूं सो पच्चीस परसेंट से भी ज्यादा के रिटर्न होते हैं within a matter of seven eight days. Guys comment section में जरूर बताना कि कैसी लग रही है आपको stock analysis की वीडियो और ऐसे ही बेहतरीन स्टॉक्स का एनालिसिस क्या आप लोगों को चाहिए या और कोई स्ट्रैटेजीज के ऊपर आपके लिए वीडियो बनाऊं, ऑप्शंस के ऊपर बनाऊं, सब कुछ कमेंट सेक्शन में आपको बताना है, आपके लिए उस पर वीडियो आ जाएगी। So guys thank you for watching all our videos. Please like, share and subscribe to our channel and do share all our videos with your friends and family. So guys, अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है, so free links demat account opening आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, ताकि आप लोग भी जाके ऐसे share खरीद सकें जो उड़ रहे हैं और आपको बढ़िया रिटर्न कमा के दे सकें। So guys we'll be back with another video. Thank you so much guys for watching. See you. Bye.